अब हमारे पास क्वेश्चन है create a function that generate a random number between a given range, ठीक है। तो एक रैंडम नंबर निकालना है, दो रेंज हम देंगे, मतलब यूज़र भी दे सकता है, ठीक है, और कोई देगा दो रेंज, और उसके बीच की रैंडम नंबर निकालना है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास एक फंक्शन होता है मैथ डॉट रैंडम, ठीक है। वो रैंडम कैसे काम करता है मैं दिखाता हूँ पहले तो आपको। यहाँ पे मैं लिखता हूँ गेट रैंडम नंबर, ठीक है। एक फंक्शन बना लेते हैं गेट रैंडम नंबर का, और उसमें हम दो नंबर लेंगे, एक मीन और एक मैक्स, ठीक है। तो उसके बीच की रेंज निकालेंगे, सॉरी उसके बीच के रेंज के बीच का एक रैंडम नंबर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे रिटर्न कर दे रहे हैं मैथ डॉट रैंडम, ठीक है। तो देखिए मैथ डॉट रैंडम फंक्शन कैसे काम करता है पहले मैं दिखाता हूँ, ठीक है। तो फ़िलहाल हम कुछ नहीं करते हैं, मैथ डॉट रैंडम ऐसे निकाल लेते हैं। तो कंसोल डॉट लॉग, मैं अभी बस ऐसे ही गेट रैंडम नंबर, ठीक है, फंक्शन कॉल करते। देखिए मैथ डॉट रैंडम से क्या है कि कोई नंबर आ रहा है, ठीक है, दो चीज़ के मतलब देखिए ये नंबर क्या है, मैं सेव करता हूँ फिर से, ये देखिए, ठीक है, ज़ीरो से लेकर ज़ीरो पॉइंट नाइन तक की, ठीक है, मतलब वन नहीं zero point nine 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 तक की ये नंबर एक आ रहा है, ठीक है, मैथ डॉट रैंडम से रैंडम नंबर। अगर मैं इस नंबर को मल्टीप्लाई कर दूँ टेन से तो क्या नंबर आता है, देखिए फाइव, ठीक है, वन से लेकर ज़ीरो से लेकर नाइन तक के नंबर आएंगे, अब आ रहे हैं ना, ठीक है। अब इसी को मैं अगर मैथ डॉट फ्लोर कर दूँ, मैथ डॉट फ्लोर, तो मैथ डॉट फ्लोर से क्या होगा, फ्लोर नंबर आएगा, ठीक है। तो देखिए ये फ्लोर नंबर है, ठीक है। तो अब रैंडम नंबर कोई भी आ रहा है ज़ीरो से नाइन तक के, लेकिन वो क्या आ रहा है, ज़ीरो से नाइन तक तो नंबर आ रहा है, लेकिन वो एक फ्लोर नंबर है, ठीक है, उसका, यानी कि अगर पॉइंट में आ रहा है तो वैसे फोर पॉइंट टू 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 ऐसा कोई नंबर है तो उसको फोर में दिखा रहा है, ठीक है, ऐसा दिखा रहा है, सिंपल चीज़ है। तो ये देखिए जो नंबर आ रहे हैं हमारे पास, ठीक है, ये नंबर जो आ रहे हैं हमारे पास ये ज़ीरो से नाइन तक ही आ रहे हैं, ठीक है, ज़ीरो से नाइन तक, टेन नहीं आ रहा। तो हमें क्या चाहिए कि हम एक नंबर प्लस कर देते हैं, ठीक है, इससे क्या होगा, टेन के ज़ीरो से टेन के बीच में आएगा। तो अगर मैं यहाँ पे प्लस वन कर देता हूँ, ठीक है, देखिए टेन आ रहा है, अब वन से टेन तक के बीच में आएगा, सिंपल चीज़ है, ठीक है, अब वन से टेन के बीच में आएगा। लेकिन हमें, मैंने तो बस आपको दिखा दिया एग्जाम्पल कैसे काम करेगा, लेकिन हमें क्या मिनिमम और मैक्सिमम के बीच में चाहिए। तो मैं चाहता हूँ कि फिफ्टी से हंड्रेड के बीच का रैंडम नंबर हमें दिखाए, ठीक है, मैं ये चाहता हूँ। तभी कैसे कर सकते हैं, देखिए अगर हमने इसको इंटू किया, ठीक है, टेन, देखिए टेन लिखा था मैंने कि टेन से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। अब देखिए मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, अगर सपोज़ कीजिए मुझे फिफ्टी से हंड्रेड तक की नंबर चाहिए, ठीक है, तो मैं ऐसा नहीं कर सकता कि यहाँ पे फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, प्लस वन, तो देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, वन से फिफ्टी तक की नंबर आएंगे, अब वन से फिफ्टी तक की नंबर आएंगे मेरे को, ठीक है। अब मैं इसको अगर एक ब्रैकेट में ले लूँ तो, तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। फिर प्लस फिफ्टी वन फिफ्टी कर देता हूँ। मेरे को फिफ्टी से शुरू होने के बाद फिफ्टी तक के नंबर आएंगे, मतलब अब जो है ना फिफ्टी से लेकर हमारे पास हंड्रेड के बीच के नंबर आएंगे। तो ये मैंने यहाँ पे जो लिखा है ना, इसका मतलब होता है कि हमें कहाँ से शुरू करना है, ठीक है। तो ये होता है। तो अगर मैं अब बहुत ही सिंपल से कर देता हूँ, यहाँ पे इसको हटाता हूँ, और क्योंकि रेंज कोई भी कुछ भी दे सकता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ कि मैक्स को माइनस कर देता हूँ मिन से, तो हंड्रेड माइनस फिफ्टी कितना हो गया, फिफ्टी हो गया। अब प्लस करते हैं वन, ठीक है, क्योंकि मैथ डॉट रैंडम में ऐसे काम किया था, ठीक है। और उसके बाद हम क्या कर देते हैं यहाँ पे, इसके बाद प्लस कर देते हैं मीन की, मतलब कहाँ से शुरू करो, तो यहाँ से शुरू करो, ठीक है। फिफ्टी से शुरू करो और फिफ्टी माइनस मिन तक की, मतलब कि हंड्रेड माइनस फिफ्टी नहीं, फिफ्टीन, फिफ्टी जो है ना, फिफ्टी, फिफ्टी रेंज के बीच में चलो, मतलब फिफ्टी से शुरू करो, फिफ्टी रेंज से चलो, चलो, मतलब फिफ्टी से लेकर हंड्रेड के बीच में चलो, ठीक है। और प्लस वन क्यों लिखा है, ताकि मैथ डॉट रैंडम है ना, वो क्या करता है कि हम देखा जीरो से शुरू करता है, ठीक है, इस वजह से ऐसा किया मैंने। तो अब देखिए ईजिली काम कर रहा है, ठीक है।